Hello and welcome to Testbook super coaching. RRB ALP एक ऐसा रिक्रूटमेंट, एक ऐसी वैकेंसी जिसका इंतजार बहुत लंबे समय से जो है एस्पिरेंट्स कर रहे हैं और समय-समय पर ये चर्चाएँ जो है वो निकलकर सामने आती हैं कि एएलपी का नोटिफिकेशन आने वाला है, वैकेंसीज आने वाली हैं और फिर से अभी ये चर्चा चल रही है कि एएलपी जो है उसमें नई वैकेंसीज जो है वो आने वाली हैं। तो क्या है इसमें सच्चाई, क्या सच में नई वैकेंसी आने वाली है? अगर आने वाली है तो कब तक आएँगी और कितनी वैकेंसीज आएँगी? इन्हीं सारे सवालों का जवाब इस सेशन, इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आप लोग सेशन को, वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए ताकि आपके जो बाकी साथी हैं उन तक ये सेशन, ये वीडियो पहुँच सके और उनको भी जो है वो यहाँ पर जानकारी मिल सके। तो आइए सेशन को शुरू करते हैं। तो देखिए, इस तरह की खबरें जो है लगातार चल रही हैं कि रेलवे में जो है वो रीजनल जो मैनेजर्स हैं, जो रीजन्स हैं, उनको कहा गया है कि भाई आप वैकेंसी जो है उनको रिपोर्ट करिए, ठीक है। और फिर न्यूज़पेपर में चल रहे पे लेवल 6 और 7 के जो पद है उनका ब्यौरा मांगा गया है। लोको पायलट जो है उनकी वैकेंसी जो है आने की संभावना है, ऐसे न्यूज़पेपर में चल रहा है। फिर यहाँ पर जो है अलग-अलग जो प्रेस वगैरह उनमें चीजें चल रही हैं, ठीक है। प्रमोशन से जो है आपका जो जनरल डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जीडीसीए, उसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है और उस नोटिफिकेशन के डेढ़ दो महीने के अंदर जो है नया नोटिफिकेशन जो है वो आता है। ऐसे भी चीजें जो है चल रही हैं। रेलवे में जो है बहुत सारे पद खाली हैं, लगभग 3,12,000 पद जो है वो इस समय रेलवे में खाली हैं, 3,12,000 पद खाली हैं। और रेलवे में हर साल जो है 45,000 एम्प्लॉय रिटायर होते हैं। और पिछला जो बड़ा नोटिफिकेशन है वो फरवरी 2019 में आया था एनटीपीसी और ग्रुप डी का, उसके बाद कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। एएलपी तो 2018 में आया था। तो लगभग पौने दो लाख वैकेंसीज जो है, पौने दो लाख पद जो हैं वो रेलवे में खाली हो चुके हैं पिछले कुछ समय में, पिछले 4 सालों में। तो कहीं ना कहीं आप मान के चलिए कि नई वैकेंसी जो है उनके आने की संभावना यहाँ पर बन रही है। और पिछले साल देश के प्रधानमंत्री ने घोषणा की थी कि अगले डेढ़ साल यानी दिसंबर 2023 तक जो है वो यहाँ पर 10 लाख पदों पर भर्ती होगी, जिसमें एसएससी जो है ऑलरेडी इस तरफ कदम बढ़ा चुका है और बहुत सारी वैकेंसीज निकाल रहा है। तो कहीं ना कहीं अब रेलवे में भी नई वैकेंसीज आने की संभावना बन रही है। अब कौन-कौन सी वैकेंसीज आएँगी? ALP technician, JE, SSC, constable SI, NTPC group D, ये सारी वैकेंसीज आने की संभावना जो है वो यहाँ पर बन रही है। ये सारी वैकेंसी जो है आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है, ठीक है, क्लियर है। तो आप मान के चलिए कि नोटिफिकेशन जो है आपका एएलपी का अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आएगा। अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आपका एएलपी और टेक्नीशियन का नोटिफिकेशन जो है वो आने के चांसेस हैं और वैकेंसीज जो है वो लगभग आपकी 40,000 के आसपास रहेंगी। 40,000 के आसपास वैकेंसीज जो है वो आपकी यहाँ पर रहने वाली, 40,000 के आसपास वैकेंसीज जो है वो आपकी एएलपी में रहने वाली है। क्लियर है ये चीज? ठीक है, तो इसके आसपास जो है वो आपकी वैकेंसीज यहाँ पर रहने वाली है एएलपी में।
अब यहाँ पर कुछ और चीजें जानते हैं एएलपी के बारे में। सबसे पहले आपकी जो एज लिमिट है वो 18 से 28 साल रहेगी, मिनिमम एज 18 साल, मैक्सिमम एज 28 साल रहेगी। आपके पास इंजीनियरिंग का डिप्लोमा या आईटीआई आप होने चाहिए, ठीक है, इंजीनियरिंग का डिप्लोमा या फिर 10 प्लस आईटीआई जो है वो आपने किया हो रेलिवेंट ट्रेड में, ये आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी जाती है। क्लियर है? फिर आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, आपका फर्स्ट स्टेज सीबीटी होगा, सेकंड स्टेज सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। एक बार मैं आपको पैटर्न और सिलेबस जो है वो समझा देता हूं। <clears throat> तो देखिए <clears throat> ये आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस है। फर्स्ट स्टेज सीबीटी क्या है, 60 मिनट का ड्यूरेशन रहेगा, 75 क्वेश्चंस जो है वो यहाँ पर आपके आने वाले हैं। अनरिजर्व कैटेगरी मिनिमम 40% मार्क्स आपको स्कोर करने होंगे, ओबीसी में 30%, एससी में 30%, एसटी में 25% स्कोर करने होंगे, ठीक है। मैथमेटिक्स में देखिए आपका क्या क्या है, सिलेबस क्या है मैं बता देता हूँ। मैथमेटिक्स में आपका number system, BODMAS, decimals, fraction, LCM, HCF, ratio proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest, profit and loss, algebra, geometry, trigonometry, elementary statistics, square root, age calculation, calendar and clock, pipes and cistern, ये सारे आपके रहने वाले हैं। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में आपका क्या रहेगा, analogy, alphabetical and number series, coding decoding, mathematical operation, relationship, syllogism आपका आएगा, jumbling, Venn diagram, data interpretation, sufficiency, conclusion and decision making, similarities and differences, analytical reasoning, classification, direction, statement, argument, assumption, ये सारे आपके रहेंगे। जनरल साइंस में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, लाइफ साइंस जो है वो आपका आएगा टेंथ के लेवल का। जनरल अवेयरनेस में क्या है, करंट अफेयर्स आएंगे, science and technology, culture, famous personalities, economics, politics, ये सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। फिर आपका सेकंड स्टेज सीबीटी होगा जिसमें आपका टोटल ड्यूरेशन जो है 2 घंटे 30 मिनट का होगा, पार्ट ए और बी को मिला के। पार्ट ए आपका 90 मिनट का होगा, 100 क्वेश्चंस आएंगे और सेम पैटर्न आपका लगभग रहने वाला है जो जो आपका फर्स्ट स्टेज सीबीटी में था, बस क्वेश्चंस का जो लेवल है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए इंजीनियरिंग में क्या क्या आने वाला है आपके, देखिए टॉपिक्स इंजीनियरिंग ड्राइंग जिसमें आपका प्रोजेक्शंस हो गया, views, drawing instrument, lines, geometric figures, symbolic representation रहेगा, units, measurement, mass weight, density, work power and energy आपका रहेगा, speed velocity, heat and temperature, basic electricity, levers and simple machines, occupational safety and health, environmental education, IT literacy, ये सब कुछ आपका रहने वाला है। पार्ट भी आपका 60 मिनट का होगा, 75 क्वेश्चन जो है वो आपके आने वाले, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपके 35 नंबर के रहेंगे और ये सारे टॉपिक्स जो आपको देखने को मिलेंगे। तो ये आपका सिलेबस हो गया, ठीक है। उसके बाद सैलरी की बात करते हैं तो 19,900 आपको बेसिक पे मिलेगी। इसमें मिलेंगे आपको कई सारे अलाउंसेस जैसे टीए, डीए, एचआरए वगैरह आपको मिलेंगे और ग्रॉस सैलरी जो आपकी 40,000 के आसपास बनेगी। क्योंकि देखिए अभी के रेट डेट में आपको 42% तो मिलता है डीए, यानी 100 रुपए की बेसिक पे पर 42 रुपए आपको डीए मिल जाएगा। फिर आपको मिलता है एचआरए। एचआरए देखिए 9% छोटे, बिल्कुल छोटे शहरों में, 18% बीच के शहरों में और 27% बड़े शहरों में मिलता है। तो आपकी जो ग्रॉस सैलरी है वो इन सारे अलाउंसेस को जोड़कर लगभग 40,000 के आसपास तो आराम से पहुंच ही जानी है, यानी कि सैलरी आपको बहुत बेहतरीन मिलने वाली है। अब जॉब प्रोफाइल की बात करें तो आपको जो आपके लोको पायलट है उनके जो डायरेक्शंस है उसके अकॉर्डिंग काम करना होता है। लोको जो पायलट है या लोको जो ड्राइवर्स है उनको आपको असिस्टेंट, असिस्ट करना होता है। जो आपके लोकोमोटिव है उसकी फाइन ट्यूनिंग में जो है वो आपको सहायता करनी होती है।
आपके जो यहाँ पर लोकोमोटिव के माइनर पार्ट्स हैं उनको रिपेयरिंग जो है वो आपको देनी होती है, उनको रिपेयर करना होता है, ठीक है। आपको जो आपके लोकोमोटिव है उनका असेसमेंट करना होता है, कहीं कोई कमी तो नहीं आ रही है, ठीक है। आपको क्या है ट्रैक वगैरह में जो डिफेक्ट फाइंड करने होते हैं और अपने जो आपके मेंटेनेंस है उसका ध्यान रखना होता है और जो आपकी सेफ्टी है, सिक्योरिटी है, उस चीज पर भी आपको ध्यान देना होता है, ठीक है। रेलवे सिग्नल्स वगैरह पे आपको नजर रखनी होती है, ठीक है। अब प्रमोशन की बात करें तो आप सीनियर असिस्टेंट लोको पायलट बनेंगे, फिर लोको पायलट, फिर लोको फोरमैन सुपरवाइजर, फिर आप बनेंगे पावर कंट्रोलर और क्रू कंट्रोलर और लोको फोरमैन सुपरवाइजर। इन पोस्टों पर आप जो है प्रमोट होंगे। प्रमोशन कई चीजों पर डिपेंड करता है, ऐसा नहीं है कि आप जो है हाईएस्ट पोस्ट पर पहुंच ही जाएंगे और ऐसा भी नहीं है कि आप हमेशा एएलपी बनकर रहेंगे। तो ये आपके जो है डिपार्टमेंट के, आपकी जो डिपार्टमेंट है उसकी पॉलिसीज पर डिपेंड करता है कि आपका प्रमोशन कैसे, कब और कितना हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर रहती हैं। तो यहाँ पर हमने कंप्लीट जानकारी ली कि भाई नोटिफिकेशन आएगा या नहीं आएगा, कब आएगा, कितनी वैकेंसीज आएंगी, क्या क्या एलिजिबिलिटी वगैरह रहेंगे, सब कुछ हमने यहाँ पर डिस्कस किया। तो सेशन खत्म करें उससे पहले आपको एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है वो भी जान लेते हैं। तो आप सुपर कोचिंग के साथ जुड़ के अपनी तैयारी कर सकते हैं। जैसे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो सुपर कोचिंग आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। एएलपी के लिए देखिए सुपर कोचिंग यहाँ पर अवेलेबल है। बारह महीने के चौदह सौ निन्यानवे रुपए में इंडिया के बेस्ट टीचर्स के आपको एट प्लस कोर्सेज यहाँ पर मिलने वाले हैं। सारे आपके नॉन फुल कोर्स में non tech, quant, logical reasoning, general science, static GK, electrician, electronics fitter, current affair, general awareness, सारे सब्जेक्ट यहाँ पर आपके रहने वाले हैं। इंडिया के बेस्ट टीचर और इंस्टीट्यूट जो है वो आपकी तैयारी कराएंगे। 500 प्लस लाइव क्लासेस मिलने वाले हैं जिसमें रिवीजन, डाउट क्लासेस, पीवाईपी वगैरह रहेंगे। 450 प्लस मॉक टेस्ट मिलेंगे ताकि आपकी स्पीड एक्यूरेसी मेंटेन रहे, जिसमें आपके chapter test, sectional test, full test, MBT वगैरह रहने वाले हैं। 100 प्लस स्टडी नोट्स आपको यहाँ पर मिलेंगे पीडीएफ फॉर्मेट में और सब कुछ बेहद किफायती दाम में आपको मिलने वाला है। छह महीने का जो है आपको चौदह सौ अट्ठाईस रुपए मिलेगा। बारह महीने का सुपर कोचिंग जो एलपीए का वो आपको इक्कीस सौ बयालीस रुपए मिलेगा और इसमें भी आपको डिस्काउंट मिलेगा। अप्लाई कूपन जाइए, मेरा कूपन कोड लगाइए Anurag, A N U R A G, और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये देखिए अब आपको जो है छह महीने का सुपर कोचिंग मिला नाइन ट्वेंटी एट का, बारह महीने का सुपर कोचिंग मिला तेरह सौ बानवे रुपए का, ठीक है। तो आप कोई भी सुपर कोचिंग अगर ले रहे हैं तो मेरा कूपन कोड लगाइएगा Anurag, A N U R A G, और आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है, जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, फिर आप लोगों को लगाने होते हैं मॉक टेस्ट, और मॉक टेस्ट लगाने के लिए आपको जाना होगा इंडिया की सबसे विश्वसनीय बेहतरीन टेस्ट सीरीज यानी Testbook पास के अंदर, जहां पर आपको सत्तर हजार से ज्यादा मॉक टेस्ट मिलते हैं। और पास प्रो में आपको मॉक टेस्ट के साथ साथ unlimited pro live test, unlimited practice pro question, सत्रह हजार से प्रीवियस ईयर पेपर और अनलिमिटेड री अटेम्प्ट मिलते हैं सभी एग्जाम के लिए। और ये भी आपको बेहद किफायती दाम में मिलता है। अप्लाई कूपन जाइए, मेरा कूपन कोड लगाइए Anurag pass, A N U R A G P A double S, और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। एक साल का पास प्रो फोर फोर्टी नाइन है, लाइफ टाइम मिल रहा है सिक्स ट्वेंटी नाइन का। तो ये बेहतरीन ऑफर, बेहतरीन मौका, इस ऑफर, इस मौके का लाभ उठाइए। कोई भी सुपर कोचिंग लेने के लिए डिस्काउंट के लिए लगाइए मेरा coupon code Anurag, A N U R A G, और Testbook पास या पास प्रो परचेज करते समय मेरा कूपन कोड लगाइए Anurag pass, A N U R A G P A double S, और आपको मिल जाएगा बेहतरीन डिस्काउंट। फिलहाल के लिए इस सेशन, इस वीडियो को हम यहाँ पर खत्म करेंगे। आपसे फिर मुलाकात होगी। टिल then आप लोग अपनी एग्जाम प्रिपरेशन और अपडेट के लिए सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।